पाकिस्तान के विकेटीपर बर्लेबाज कमरान अकमल ने शिर्लंका के मौझूदा दौरे में पारदे टीम का शांदा नेतरित्व करने के लिए शिकरदवन की तारिफ की अकमन ने मैदान पर धवन के शान्त वियावार और लीडर्शिप की तुलनापूर कप्तान महिंदर सिंग धोनी से की धवन की कप्तानी में भारत ने हाल ही में शिरलंका को फंडे सिरीज में 2-1 से शिकस्त दी थी टीम इडिया ने जीत के इसी सिलसले को टी-20 सिरीज में भी परकरार रखा और पहले मैच में मेजवान टीम को 38 रन से हरा दिया अकमन ने अपने यूट्यूब चैनल पर धवन की टीम का नेचरित्व करनी की शैली और मैदान पर उनके फैसले की तारिफ की पाकिस्तानी क्रिकेटर ने कहा कि उन्हें धवन में धोनी का अक्ष नजराता है श्रिलंका के खिलाब पहले टी-20 में शिकर दवन की कपतानी वास्तब में अच्छी थी उन्होंने गिंदवाजी में अच्छे बदलाव किये और फिल्ड प्लेसिंग भी असरदार दिखी दवन एक अच्छे कापतान की तरह लगते हैं वास्तब में दवन की कापतानी में धोनी की चाप देख सकता हूँ जिस तरह धोनी मैदान पर कूल रहते थे दवन वी वैसे ही नजर आते हैं पाकिस्तानी विकेट कीपर ने कहा कि उन्होंने दवाव में काफी बहतरी इन फैसल लिये और शिल्लंका की तेज शुरबात के बाद भी गवराई नहीं 38 रन से मैज जीतना वो भी तब जब शिल्लंका ने दो ओवर में बिना विकेट कोई 20 रन बना दिये थे ये वाकिए खास है इसका श्रे धवन को जरूर मिलना चाहिए यकिनन भारती गेंदवाज भी शांदार थे लेकिन दवन ने खिलाडियों पर दबाव महसूस नहीं होने दिया जो अच्छे कफ्तान की निसानी है मलने पहले टी 20 में 164 रन के स्कोर का बचाव करने वाले भारत के गेंदवाजी आकर्मन की सराना भी की मेजबान टीम ने शांदार शुरुवाद की लेकिन मध्यकरम में बल्यवाज अच्छा नहीं किलवाए जिसकी गीमत शिलनका को हार के रूप में चुकानी पड़ी भारते कप्तान भूमने शुरु कुमार ने गेंदवाजी के तौरान अपने अनुभाव कासा इस्तमाल किया वो विस विस तरे गेंदवाज है टी 20 क्रिकेट में 165 रन का लक्ष असानी से हासिल किया जा सकता है लेकिन भारते गेंदवाजी का इस तरे मैच में काफी हुचा रहा है और शिलनकाई बलेवाज इस चिनौती को पार नहीं कर पाए क्यारे दोस्तों आपको क्या लगता है हमारे कमेंट बॉक्स में जरू बताएं जैहें